आज की वीडियो में हम ऐसे टॉपिक के बारे में बात करेंगे जिसके बारे में जादा नॉलेज नहीं है। यह एक ऐसा सवाल है जो मेरे female patients कुछ से अकसर पूछते हैं कि जब हमारे को periods होते हैं माने जब हमारा महीना होता है उस दौरान पे हम क्या sex कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। मैं हूँ डॉक्टर तुली का दत्ता अलो हेल्थ के साथ sexual health expert इसके बारे में काफी misconception माने अफ़ाय है कि यह चीज सही है या गलत है तो कोई इसके फाइदे भी है और कुछ इसके नौकसान भी है। सबसे पहले हम इस चीज के बारे में बात करते हैं कि अगर हम periods के दौरान पे sex करते हैं तो इसके हमारे फाइदे क्या है। सबसे पहला हमारे जो periods के दौरान के जो हमारे को cramps होते हैं जो दर्द होती है हमारी को sex अगर हम करें periods के time पे तो यह cramps हमारे ठीक हो सकते हैं। क्या होता है जब हम sex करते हैं तो हमारा शरीर न एंडॉर्फिन नामा की चीज को release करता है। वो अच्छी feeling जब होती है तब हमारा शरीर इंडॉर्फिन को release करता है। उसके वज़े से जो हमारे muscles का contraction होता है जो cramps होते हैं वो हमारे ठीक हो जाते हैं। दूसरा फाइदा अगर हम sex कर रहे हैं periods के दौरान पे तो हमारे को चीजे जादा महसूस होती है। जब periods हमारे हो रहे हुते हैं तो हमारे शरीर में होर्मोन्स हैं जो हमारे periods को आने में रोपने में कम बोने चाहिए उनको देखते हैं। साथ में हमारा सेक्स करने की भी जो इच्छा और हम जो चीज़े महसूस करते हैं वो यही हॉर्मोन्स देखते हैं तो जब हम सेक्स करते हैं पीरिट्स के दुरान पे उस टाइम पे हमारा शरीर एक ऐसे स्थिथी पे होता है कि हमें जादा चीज़े महसूस होता है इसलिए अगर हम sex करें गीरेट्स के टाइम पर तो enjoyment भी हमारे को जादा आती है तीसरा फाइदा जो हमारा खुन निकल रहा होता है वो हमारा खुन यूट्रस से निकलता है और जाता है वजाइना में और वजाइना से ये बाहर की तरफ आता है जब हम सेक्स करते हैं तो हमारा गीलापन नीचे होता है यानि लूब्रिकेशन और अगर हम सेक्स पेरिट्स के टाइम पे करें तो वो लूब्रिकेशन हमारा और होता है उसकी वज़े से भी हमारे को सेक्स करते वक्त और मजा आता है अब हम बात करते हैं कि अगर हम periods जो है उस time पे अगर हम sex कर रहे हैं तो इसके हमारे नुकसान क्या क्या हो सकते हैं शारीरिक नुकसान सबसे पहला ये है कि हमारा risk जो होता है infection का वो हमारा बढ़ जाता है क्योंकि अगर हमारे खूल में किसी चीज का infection हो तो chances ऐसे बढ़ जाते हैं कि आपके partner को भी वो infection पहल सकता है लेकिन इस चीज में अगर हम condom पहनें तो वो infection जो है वो infection transmit होने के chances हमारे कम हो जाते हैं हमारे सोसाइटी में पीरिट्स के टाइम के उपर sex करना एक टाबू माना जाता है वो को लगता है कि इस टाइट पे हमें नहीं करना चाहिए बस कुछ कलत फेमिया होती है जिसके वज़े से लगता है कि हमारे को पीरिट्स में नहीं करना चाहिए लेकिन ऐसा scientifically अगर आप देखे medically ऐसी कोई चीज नहीं है कुछ females को जब उनको periods होते हैं तो उनको cramps बहुत जादा होते हैं उनके mood में काफी changes आते हैं वो खुड़ा गुसा बंसा या चिर्चिरा पंसा रहता है सिर्फ चकराना सिर्फ दर्द करना अगर आपके partner या फिर अगर आपको मन नहीं है सेक्स करने का और यह सारी चीज आपको मैसूस हो रही है तो फिर उस time पर अपने आपको भरतस्ति सेक्स करने का कोई फाइदा नहीं है अगर आपको इसके बारे में or doubts है या फिर आप जाणनाशाते हैं sex के बारे में सेक्स एजुकेशन के बारे में तो आलो हेल्थ के चैनल पर जाएए काफी वीडियोस है अगर आपको डॉक्टर से बात करनी है तो आलो हेल्थ के साइट पर विजिट करें और विली अपने सेक्शन हेल्थ एक्सपर्ट से